हेलो दोस्तो नमस्ते दोस्तो जय मतादी कैसे हैं आप सब मेरे चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत है मैं सोनम कश्यप आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ और इस वीडियो में आपके साथ मैं आपके साथ मैं एमाजान की ऐस्यार करना ओट आपके इसल стан अब पर सब कर ले заключ है और दुश्तो आपको बाहर से पटाको की आवाज आएगी तो उसको एंकनी कर ये गान के इसका यूएं को उसक कुछ कर सकती यह वैसे उनके पटाके छुडाने स्टार्ट हो गए हैं तो इसलिए मैंने वाइसओवर किया था क्योंकि जहां पर मैं वाइस ओवर कर रही थी उस जगह पर बहुत ज़दा पटा कोई आवाज आ रही थी इसलिए मुझे वाइसओवर करना पड़ा तो चलिए वीडियो कर रही हूं यह छोटु सा बॉक्स है और जो भी चीजे मैंने ली हैं उनकी पिक्स आपको साइड में मैं शेयर कर दूंगी तो सबसे पहले मैं आपको लिखाती हूँ यह है इसको हजबन ने खोलने की कोशिस की थी लेकिन काफी अच्छे से पैक का तो फिर उन्हों ने नहीं कोला छोड़ दी आधे रास्ते में इसको तो मैं इसको पूरा कर देती हूँ यह है प्यारा सा छोटू सा धूप फोल्डर इसके अंदर आप धूपती रख दीजिए और इसको बंद करके रूम में लिविंग रूम में यहां पढ़ाई कर रहे हैं वहां पर रख दीजिए बहुत अच्छी सी प्रेग्नेंस पैल जाएगी पूरे रूम में यह है प्राइज में मिल गया मुझे दूसरा है यह कुछ चीजे मैंने कोल के देख लिए क्योंकि यह साही चीजे एक एक करके आ रही थी तो मुझे चेक भी करना था कोई भी चीज डिफेक्टिव ना हो ताकि उसका जो रिटेंट पॉलिसी हो उसके वह निकल जाए और मैं रह ज मैंने सब चीजे चेक करके देख लिए तो यह थे परदे इस तरह से मैं इसकी पिक्चर अलग से भी आपके साथ में शेयर कर दूंगी साइड में इसका पैटर्ण इस तरह के और मैंने अपने रूम के लिए और ट्राइंग रूम के लिए दोनों के लिए हैं लेकिन इनका अलग है तो इसमें दो पर्दे है इतनी बढ़िया वाली सेल चल लाई थी कि उसे रहा नहीं गया और ये दो पर्दे है मैं आपको प्राइस बताया दे रही हूं इनका जो रियल प्राइस है सेवन नाइन नाइन है और ये मुझे सिर्फ तीन सो रुपे में दो पर्दे मिले क्वाल्टी बेस्ट है पोल के भी मैं आपको दिखा देती हूं आपको ऍपाइश्ट ही है ये पर्दे लगे हुए हैं इसमी प्राइस है ये कोफ्ना आप wy वर प्राइस कि वर ते कुमा मार्केट मम problem Southeast Sh collabor मते भी枝े तो और आपनी बुन्धा है आपके साथ कर ल को था कर रही हूं ये में दोल क्रों मार्केट से लिए उनकाश बहुत मेहंगे पड़े थे ये मुझे तीन सू रुपय के दो पर्द ही मिल गया है इसलिए मैंने नहीं छोड़ा कि पर्दे बहुत टाइम से में बदलना चाहरी थी अपने घर के और इसका पैटर्न भी का कि अच्छा लगा जब लगेगा तो बहुत अच्छा लगेगा और सीब वगेरा भी में साब कुछ मैंने मैंचिं कर लिया है और यह इसके अनबॉक्स मैंने नहीं किये क्ली आया है तो मैंने होताब आपके सामने ही शेयर करूँगी तो यह है स्टोरेज बैर इस तरह से यह 10 पीस में मुझे मिले है यह यह 5 यह है और 5 यह रेड कलर में है तो यह भी अच्छी पॉल्टी में मुझे मिला है इस तरह से यहां पर ट्रांस्पारेंट दिया गया हुआ है ताकि आप अपने कपड़े हैं पहचान साके सारे बैक खोलने के जौरत नहीं पड़ेगी जिपर पैठ है यह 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 भी मुझे काफी अच्छे और कम दाम में मिला तो तभी मैंने लिखे पर प्रियों किया वरना मैं नहीं यह है कुशन कवर यह कुशन कवर काफी अच्छी कॉल्टी में है और काफी कपड़ा भी इसका काफी अच्छा है फाइप पीस हैं इसके कि यह कि यह यह लास्ट है तो यह भी मुझे काफी अच्छे प्राइज में मिलिया और यह है बैट सीड प्योर कॉटन की बैट सीड है किंग साइज है किंग साइज डबल बैट का है यह कि विद पिलो कबर कि यह देखें है कि पूरा नहीं कोल के दिखा सकती मैं इसका पिलो कबर आपको खोल के दिखा देती है इसी तरह की डिजाइन है कि बैट सीड में भी और इससे पहले भी मैंने एक बार ओनलाइन बैट सीड मंगवाई थी इसका कपड़ा बहुत ही अच्छा है बहुत ही सॉफ्ट है और प्योर कॉटन में है वो मैं कभी तभी उसको बिछाती भी हूँ और उसका जो कलार है कापी खुपसूरत है जब प्योर कॉटन में बैट सीड है इसका पिलो कवर मैं आपको दिखाती हूँ विर पिलो कवर है और जो पहले मैंने आपको कर्टन दिखाए है उसी कही उसी तरह के और ही यह डोड के हैं उसी डिजाइब में है यह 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 बिजाए पिये होगया यह है यह बी श्रच बैग है यह बी श्रच बैग है इस तरह को गहाँ हो और है यह इस पर। हुआ हाँ गया है मैंने डो मीदि नहीं है दो में है और इसमें लास्ट लास्ट ये नहीं है ये लास्ट अभी मैं आपको दिखाओ, रूम उन्हेर रखा है वो अग्न में आपको दिखाऊंगी है यह भी कली आया था तो मैंने नहीं उपन करता है इसमें भी कर्टन्स है अब खोलना पड़ेगा फूरा टेप पूरा यह अंदर से टेप लगा हुआ है यह देखिए एक में दो हैं और यह मैंने आपको बताया था ना तीन सुरुपए के दो पर्टे मुधी मिले हैं और इनका डिजाइन कॉल्टी काफी अच्छा है कपड़े का यह इसका पैटन कुछ इस तरह से हैं सारे कोल के नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि मुझे पैक करना पड़ेगा जब मैं दिवाली का व्लॉग आपके साथ में शेयर करूंगी उसमें देखिएगा मेरी डेकोरेशन चलिए सबसे लास्ट वाले बॉक्स को यह अन्बॉक्सिंग करते हैं ठीक है चलिए चलिए चलि तो यह देखिए अब लास्ट जो बॉक्स है जो मैं आपके सामने अन्बॉक्सिंग करने वाली उसमें क्या है मैंने उल्टा खोल दिया बॉक्स को तो यह है इस्टोरेज बॉक्स जो कि पीहले भी आपके साथ में शेर कर चुकरी हूं और यह थे लिए क्षर का बॉक्स है की अजय इसका पिक्चर मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगी लेकिन यहें मैं आपको इसमाई इसका फोटो दिखा देती हूं लेकिन साइड में मैं इसका पिक्चर आपके साथ में शेयर करूँगी तो ये ये वाला मैंने मंगवाया है पैक जिसमें की 6-in-1 ड्रॉर है ये स्टोरेज के लिए मंगवाया है इसमें कुछ भी आप इसमें स्टोर करके रख सकते आराम से अब आपके साथ में जिए और आपके साथ में शेयर भी किया है तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को यहीं पे विराम देते हैं और कैसे लगी आपकी मेरी सप्पिंग तो कमेंट करके ज़रूर बताएगा और यदि आप मेरे चैनल के नए आए हैं दिवाली होने लगी अभी से ही तो यदि आप मेरे चैनल पे नए आए हैं बाइ!